असलाम लेकूम हलो गाइज विल्कम टू रानीज गार्डेन जैसा कि आप लोगों बताया था कि ऑनलाइन पर्चेस करी है फर्मी कंपोस्ट तो कल उसको अनपैक किया था मसला यह था कि जो और दिखा रहा था मोबाइल में तो टेन केजी का पैक था और शायद 96 का तो हम लोगों को भी खैर बड़ी हैरत थी कि इतना जो है सस्ता कैसे और दूसरे जो देख रहते दूसरी जगहों पर वहां सब बखती महेंगा दिखा रहा था लेकिन थोड़ा सा औ होती है चुकि लालची मिजाज तो हमने का चलो ओर्डर कर देते हैं लेकिन हमने 10 kg के दो पैकेट और किये थे तो हुआ कि एक ही पैकेट आया है और यह बर मुश्किल तमाम 10 kg लग रहा है अब देखिए इस पे जो है कही कोई इसका जो है वेट नहीं लिखा है क्वांटिटी नहीं लिखी हुई है और यह देखिए यह तो मकसद यह नहीं है कि हम किसी को कुछ बुरा कह रहे हैं लेकिन फिलिप कार्ट से सामान मंगाया अकसर करके हमेशा अच्छा निकला तो फिर सोचा कि चलो मंगा के देखते हैं लेकिन बहराल खेर कभी वर्मी कंपोस्ट यूज भी नहीं किया है तो कुछ इतना पता भी नहीं है कि क्या रहता है कैसा रहता है तो बहराल बिलकुल गोबर खाट जो होती है तो वो बखोती अच्छी होती है एक दम काली काली सी दिखती है और ये तो बिलकुल देखिए ऐसा लग रहा है जैसे वो जो बुरादा होता है लकडी का उसको भिगो दिया जाए और बस ये सेम शकल वही दिख रही है और ये पड़ा हमको 196 का तो पहले तो सोचा कि इसको बै जा रहेगा बहराल जादा सैटिस्वाइड नहीं है हम इससे कुछ दिल खुश नहीं हुआ और पैसा भी लग गया और चीज भी अच्छी नहीं लग रहे हैं को और क्वांटिटी भी कम है दिखाया कुछ और दिया कुछ वही वाली बात हो गई है और जो गोबर खाद रहत अच्छा नहीं लगा देख जाके हमको अब देखिए इसका रिजल्ट क्या निकलता है डालने के बार आप लोग बताएगा कॉमेंट करके कभी अगर आप लोगों ने ऑनलाइन परचेस की हो यह कॉमपोस्ट तो बताएगा इसका रिजल्ट कैसा रहा क्या रहा और मेरा तो दूसरी चीज़ आप लोगों को दिखानी थी वह यह कि अभी कुछ अर्शा पहले यह क्रेसें एंधमम उन जब खतम हो गया हमारा यह गुलाव दे तो इसको हमने बिल्कुल जो नीचे से नएने शूर्स इतने थे उनको छोड़के उपर से सारा कट कर दिया था और अब य यह देखिए इसके प्लांट ऑट बीदां अिय है कि अभी इसमें करना कुछ नेहीं जैसा यह चल आवी सेप्टंबर में 2-3 बार से शुरुआत करेंगे और अइसे पिंच एक चिए में स्पहम करेंगे और इस तरह से पिंच आ लेक diagnose ृ jij कर देए और फिर अगर हम चाहेंगे तो कटैंग यहां से ले लेकर को कहिं भी लगा दें तो यह बहुत अच्छे से सब चलता रहेगा और इसमें देखिए गेंदे के बीच डाल दिये हैं तब कितने सारे इसमें प्लांट जो है गेंदे के निकले हुए है यह देखिए अच्छा जो चीज मेन आपको दिखानी थी वो यह तो जो दिखाने वाली थी वह यह देखिए इसमें कीड़ा लग गया है और यह कोई नई बात नहीं है अगर आपने कभी अपने घर में सेम की बेल लगाई हो तो सेम में भी बुरी तरह से कीड़ा लग जाता है और इस प्ल मेली बग ही होता है यह देखिए आपको शायद रिंगते वे भी दिखाई दें है हवा बहुत तेज चल लए है यह देखिए यह सारे प्लांट हमारे एक्दाम कटिंग करके खतम कर दिया था बिल्कूल इतने इतने से बचे थे जड़े बची थी और यह देखिए शायद इ प्लांट तो बहुत अच्छे से चल रहे हैं लेकिन बस वही है कि इसमें बहुत बुली तरह से खीड़ा लग गया है तो बस कोई लाज नहीं है सिवा इसके किस में जो है डाला जाए पेस्टिसाइट कोई तो एक बोटल हमारे पास इतनी बड़ी उसका कमांडो नाम है तो इसका नाम क्या है नाम से कोई मतलब नहीं है आप लोग यह ज़रूर देख लें पता नहीं दिख रहा है आपको नहीं है यह नीड़ा क्लोप्राइट भी के बोलते है इसको प्रनानिसेशन अलग अलग है इमेडा कुलोप्रेट यह कुलोप्राइट जो भी है तो आप यह चीज़ देखें यह जो है कीट नाशक होता है और प्लांस को नुक्सान नहीं होता है और कि पेस्ट पेस्ट लग जाते हैं वहुंश आ खतने आते हैं अब जो पता नहीं कितने का दिया था यह पाउच ख्याल भी नहीं आए कुछ देख भी नहीं रहा है प्राइज एक्सपाइर डेट है इसमें प्राइज तो कहीं नजर नहीं आ रहा बहराल खेर आप लोग देख लिजेगा और इस एक पाउच को हम इस बॉटल में डालेंगे पता नहीं क्यों आज क्वालिटी खराब हो रही ह कि सेटिंग में जाके शायद कुछ करना पड़ेगा धुंदली आ जाती है पिक्चर इसको ऐसे खट कर दे रहे हैं यह एक्दम पिंग कलर का अच्छा आपको दिखा दे है यह गिल्कुल आलो बुजिया के तरह चलिए हाफ डाला है हाफ अब भी दुबारा से यूज में ले लोंगे और यह दिखिए अब इत्ता तो आपको नहीं दिखेगा अंदर तक यह डिजॉल्व हो गया अंदर जाके आपको शद नहीं दिख रहा हो बॉटल भी अंदर से गंदी ही होती है यह दिखिए अगर आपको अपने पर कीड़े नजर आ रहे हैं किसी तरह के इस पाइडर या मिली बाग या यह तो यह बिलैक वाले होते हैं तो आप बिना देरी करें वे पेस्टिसाइड का शड़का जरूर करें इस पर जरूर कर दें यह देखिए मैं आपको दिखाना चाहती हूं दे देखिए इस पर भी कीड़ा है इसकी शकली बदल गई रहेंगा है कोई कीड़ा तो ऐसे इसे निशान बने होगे तो बहराल प्लांस पर नजर रखनी चाहिए इतने अच्छे हो गए हैं कटिंग के बाद और कटिंग करने जब कटिंग करी मैंने तो इसको मैंने पर्टिलाइज भी कर दिया था गुबर खाद दी थी और इसको खाद मिल गई तो देखिए कितना अच्छे से चले देखिए मैं आपको बहुत मख्जीक से दिखाना चाह यह देखिए उड़ते हुए चलते हुए भी शायद आप पूर नजर आए यह देखिए तो हमें खड़ी हो आती हूं कि हवा का रुख इधरी का है तो बैठी हूं जाइर बाते चेर पे तो मेरे सब्भाइत आ रही है दवा तो दवा तो दवा ही होती ही ऑफिर जरी ली है दवा कीरियो ओंको मारने के लिए है हामफुल तो है है इस फोड़ा सब अबर करना चाहिए और कि बहुत गंदी आ रहा थे कि लब पहनती नहीं हो ना इस पहन के सारे काम करने चाहिए नोजल में कोई प्रॉब्लम आ रही इसके यह जो देखिए धुलाई भी हो जाएगी इससे और शर्मा कि बन रही है अब जितने धुल पाएंगे धुल पाएंगे और एक बार में इस पर कुछ असर भी नहीं होना है और कम असकम जल्दी जल्दी इस पर दो बार किया जाए धुलाई हो जाएगी इनकी इच्छे से असर में इतने ज्यादा प्लांट है और एक अकेले ही सब कुछ करना तो कभी कभी होता यह है कि निगा भी नहीं जाती है ध्यान भी न दे पाओ चीजों पर तो फिर उसमें नुखसान है आता है और प्लांट लगा कर अवेरनेस जरूरी कि चिपके पढ़ें एक टहनी से एक पत्तियों से चिपके पढ़ें मैं देखती हूँ एक कहां तक जो है कि एफेक्टिव रहेंगे यह एफेक्टिव रहती है यह दब आज हवा भी बहुत जबर्दस चल रही है आपको दिख रहा होगा हमारे प्रेड़ पर हिल लें बोरी कि अब बहुत ही जान लेवा होते हैं इसाब हरे भरे प्रान को एक दम खतम कर देते हैं इसे जरूर ध्यान देना चाहिए और मैं आज यह कर रही हूं फिर मैं किसी पर राक जो है इस प्रिंकल कर दूंगी जो राक होती है कंडे की अगर ना वेरेवल हो तो अगर आप शहर में रह रहे हो हमारे आसपास अखर कंडा बहुत आराम से मिल जाता है 200 का कारूबार है हमारे आसपास तो लेकिन अगर आपके आसपास नहीं है तो होटल अब होटल दूसरी बात यह है कि यह जो ब्लैक वला ही जो कीड़ा होता है चोटा-चोटा यह राक से खतम हो जाता है तो मैं राक लाके अभी देखती हूँ भी तो खिराज इस पर यही किया है इस पर रहे हैं उसके बाद राक जो है इस प्रिंकल कर दूंगे बोरे में अब बहुत दूख होता है जब इतनी मेहनत करो प्लांट पर और फिर पीर मकोड़े लग जाते हैं और लग जाते हैं फिर जाहीर बाते प्लांट को खराप ही कर देंगे दुखिए मैं दुला ही कर रही है अपने इसाब कर और अगर आपके पास नहीं है कोई जो है प्रिस् जो भी आपके पास अभी लबल हो तो उसका जो है सस्पेंशन बनाके गोल बनाके और आप इसे तरह से जो है स्प्रे कर दीजिए अपने प्लांट में हना कि जादा टाइम के लिए जो है एफेक्टिव नहीं रहता हो लेकिन जल्दी जल्दी तो चार बार किया जाए तो ख यूज हो गया पानी इसका तो वेतर करीका यह है कि इसको पहले पानी से दो लिया जाए पानी भी ओवर फ्लो हो गये पहले पानी से प्लांट धो लिया जाए उसके बाद पैस्टिस टाल रहे तो बहुत तक जो काम कर जाता है मेरे पास इतने सारे प्लांट हो कई वास सुचा बड़ी अली में मुशीन जे मंगालू लेकिन फिर कहीं कोई काम निकला या कहीं कोई काम निकला या बस यह सब लगा रहता है फैमले में लेकिन क्या बात है प्रेशन नहीं बन रहा है आज है वहीं है इस बनी तेज लगता है कि मली के लिए तेज बनली क्या वात है कहीं लूज है क्या है हात में बेर दरसल तकलीफ है यह देखिए लगा बश्र बुरी तरह से लगा हुआ है एक एक जगहा पे यह देखिए तम काला काला एकीडा है बहुती हिक्सान दे थोड़ा थोड़ा बहुत तो इधर ये प्रेशर से बनता है प्रेशर से ही थोड़े बहुत माद जाते हैं अब अब अगी तो पेश्री साइड पढ़ा ही है इसमें उसका भी असर रहता है अब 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 इसको टेहनी में कि पत्ती में बुरी तरह से चिपके पड़े हैं जड़ा सभी में ध्यान ना देती और दोचार दिन में ये प्लांट सब भरबादी हो जाते है अब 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 करें कि अब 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 अ चत्ता आज एक है इस आप की सा इसाथ ही का प्लांट है यह इसkो भी साथ में लगा थे इस पर कभी यह थोड़ा दूर रखा हुआ था थोड़ा अलग था उन दोनों प्लांट से तो इसमें है इसा नहीं कि यह लेकिन कम है और उन दोनों जो है पॉट में यह मिट्टी सब आके चिपट गई है यह देखिए यह लंबे वाले पॉट है हमारे तो यह जो ही सलामा थे तरहा इसमें इतना गर्दा नहीं लगा वेकिन में जो है अचा उपर हमारे जो है चंपा के भी प्लांट रखे हुए हैं और उन पर भी मिली बग दिखा था तो मैं सोच रहे हैं थोड़ा सा बचा है क्योंकि हमेरे पर दवा भी खतम हो गई है अच्छो की बाहर निकलना भी नहीं हुआ है तो मैं उस पर भी कर दू चलो मैं वह भी आपको दिखाए दे रहे ह मिली बग का टेक बहुत बुरी तरह से हुआ है इससे पहले आप लोगों को दिख रहा होगा इसमें एक दूद जैसा चिट्ट्र पा लिक्विड निकलता है अगर इसकी लीव तोड़ी जाए तो यह देखिए यहां से यहां तक यह सब बहके आया है यह देखिए तो हम लो देखिए स्प्रेय करती है यह देखिए लगता तो और नहीं है कहीं लेकिन में फिर भी यह देखिए हमारा टमाटर के प्लांट है कोई लगाए नहीं इसमें चुड़ी अडिया ने बीजी डाला है खावा के बीट करती है हां तो उसी से हो जाता है देखिए लेकिन अभी इसमें कुछ है नहीं कोई पेस का अटेक हुआ नहीं लेकिन मैंने अहतियातन डाल दिया है यह देखिए हमारा बढ़िया चल रहा है यालो कलर का बोगन मिलिया को साथ ही देखिए यह रानी कलर का नीचे हुआ है भी तर्दी इच्छा कलर है है कि उसमें याद बढ़ा हुआ है यह यह भी टर्माटर है यह अपने आप हो गया है और देखिए इसमें टर्माटर खूब निकले हुए च्छा आपको टमाटर बहुत सारे हैं और यह हमारा ड्रेगन फ्रूट है तो यह देखिए इसका वेट बहुत बढ़ गया इसको मैं करती हूं कुछ तो रमजान शुरू हो जाएंगे इंशालला कल से तो सुबा को आओंगे फजर पड़के और मैं इसको रिपॉर्ट करूंगी हाला कि यह बड़ा है बोरी बड़ी है इसके लिए मिट्टी भी ज्यादा चाहिए और मेरे पास जो पॉर्ट है वो पॉर्ट शाहिद दस इंची या बारा इंची है तो वो सफिशन नहीं है लेकिन अब हमारी मजबूरी है और यह इसमें बेटा जा रहा है प्लांट इसको सही नहीं ह इसको जो इंशालला करती हूंने कुछ एक दो दिन में एतियातम मैंने इस पर कर दिया है तो जहराल इस पर को किसी तरह पेस का अटाइक नहीं है लेकिन अब मैं आई हूं मैं सोच रही हूं कि करी दूं देखें कितना अच्छा सा चल लाहा है इसमें जरा सी दबाबची है इसमें कुछ प्रॉबलम है इसमें कुछ प्रॉबलम हो यहां पर तो यह नहीं निकलता है चलिए गाइस उसको जो है अनपैक्ट करना था और आप वहों को दिखाना था वह माइट्स का अटैक हो गया है तो बस आठी वीडियो इतनी है अगर वीडियो अच्छी लगे जरा भी अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा प्लीज और अमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना बहुत सारा खया लगएगा वीडियो देखने का बहुत बश्यूक्रिया है औ दौा मिया अगर चेगा अलाह फीज बाई